हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। अभी कुछ दिन पहले ही बाबर आजम आईसीसी के वर्ल्ड कप प्रोमो में बिल्कुल भी नहीं दिखे, जिसके बाद इंडियन मीडिया और पाकिस्तान मीडिया में जमकर इस बात की लड़ाई चलने लगी कि दुनिया का नंबर वन वनडे बल्लेबाज जो वनडे क्रिकेट का बेताज बादशाह पिछले दो सालों से बना हुआ है, भाई उनकी तस्वीर या उनका फुटेज क्यों नहीं है। अब इस बात पर सोशल मीडिया पे लड़ाई होना तो तय था। आपको भी पता है कि बाबर आजम जो इस समय पाकिस्तान क्रिकेट का सबसे बड़ा इमोशंस बने हुए हैं, मतलब हर किसी के दिलों पर राज कर रहे हैं। तो ऐसे में अपने चहेते खिलाड़ी को आईसीसी के ने वर्ल्ड कप के प्रोमो में नहीं देखे तो पाकिस्तानी फैंस काफी ज्यादा नाराज हुए। इस कदर नाराज हुए कि वो बाइकआउट करने लगे, बोले कि ये पूरी तरह से जो आईसीसी है वो बीसीसीआई से मिला हुआ है, ये पाकिस्तानी खिलाड़ियों को कोई भी ज्यादा तवज्जो नहीं देता है। हालांकि जो तीन खिलाड़ियों का उन्होंने फुटेज वर्ल्ड कप प्रोमो में डाला हुआ है उसमें तारीफ नहीं हो रही, जैसे कि मोहम्मद आमिर को बैटिंग करते हुए दिखाया है, शाहीन शाह अफरीदी को छक्के खाते हुए दिखाया है, वहाब रियाज का बहुत ही ज्यादा सैड रिएक्शन दिखाया है। लेकिन अगर बाबर आजम को दिखाए होते तो कहीं ना कहीं पाकिस्तानी फैंस काफी ज्यादा खुश होते। देखिए, हर कोई टीम का जितने भी बड़े खिलाड़ी है वो चाहते हैं कि आईसीसी वर्ल्ड कप जैसे बड़े टूर्नामेंट में उनके चहेते खिलाड़ी प्रोमो में रहे। पाकिस्तानी फैंस का ये जो उन्होंने आवाज उठाई, ये जो डिमांड है वो बिल्कुल गलत नहीं है, जायज है कि देखिए वनडे विश्व कप हो रहा है और वनडे का सबसे बड़ा खिलाड़ी जो इस समय बना हुआ है पिछले दो सालों से, अगर वही नहीं रहेंगे तो फिर कैसा होगा। हालांकि इस पर अलग अलग लोगों की अलग अलग राय चल रही है, लेकिन बीसीसीआई चूंकि ऑर्गेनाइज करवा रहा है अब, तो ऐसे में बीसीसीआई के पास ये जरूर हक है कि वो किनको टीम में डालना चाह रहे हैं, किनको प्रोमो में डालना चाह रहे हैं, नहीं डालना चाह रहे हैं, वो एक अलग मुद्दा बन जाता है, उनका हक है। लेकिन बाबर आजम का मेरे हिसाब से इस प्रोमो में होना चाहिए था। चाहते एक दो शॉट दिखा देते, कवर ड्राइव ही दिखा देते। अब आईसीसी वाले अपने ऑफिशियल फेसबुक पेज पे, ट्विटर पे, यूट्यूब पे बाबर आजम के इतने कवर ड्राइव वाला वीडियोज उन्होंने पोस्ट किया हुआ है और इतनी ज्यादा उनको रीच मिली हुई है, व्यूज मिला हुआ है, तो ऐसे में अगर बाबर आजम को डाल देते तो भैया इसमें कौन सी बड़ी बात हो जाती, इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता वाला हाल हो जाता। लेकिन वही है, मेरा ख्याल से आईसीसी टूर्नामेंट में जहां पे पाकिस्तान का सबसे बड़ा ब्रांड एम्बेसडर जो इस समय क्रिकेट का वो बाबर आजम ही है। एक मुख्य चेहरा अगर आप देखेंगे तो बाबर आजम ही है। जिस तरीके से टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 हुआ था, सिडनी एडिलेड के जो सड़कों पे बाबर आजम का बहुत बड़ा पोस्टर लगा हुआ था, होर्डिंग्स लगे हुए थे, ऐसे में तब दुनिया ने रिकॉग्नाइज किया था कि नहीं ये बंदा जो है है। और पाकिस्तान क्रिकेट इतिहास में पहली मर्तबा ऐसा हुआ था जब किसी पाकिस्तानी खिलाड़ी का चेहरा बड़े-बड़े होर्डिंग्स में ऑस्ट्रेलिया की सड़कों पे लगा हुआ था। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे बीसीसीआई को बिल्कुल डालना चाहिए था, आईसीसी को डालना चाहिए था। आ, कवर ड्राइव मारते ही दिखा दिए होते तो खुश हो जाते सबके सब फैंस वगैरह। वैसे ये अभी भी चल रहा है कि पाकिस्तान वर्ल्ड कप खेलने के लिए आएगा या नहीं आएगा, लेकिन प्रोमो में बस यही था कि यार बाबर का एक कवर ड्राइव का भी अगर उन्होंने फुटेज लगाया होता ना तो बात ही कुछ और होती, मजा ही कुछ और होता। वैसे इस प्रोमो में शाहरुख खान जरूर दिखे थे, किंग खान जरूर दिखे और बहुत ज़बरदस्त उन्होंने वॉइस ओवर किया और फिर वो प्रोमो में भी वो नज़र आए थे। बहरहाल मैं आपको बता दूं कि वर्ल्ड कप खेला जाना है 15 अक्टूबर को, भारत और पाकिस्तान का मुकाबला होगा और इस महामुकाबले के लिए हम सभी लोग वेट कर रहे हैं। 15 अक्टूबर जो है वो बाबर आजम का बर्थडे भी है, तो इस बार बाबर आजम का बर्थडे बहुत अच्छा मनेगा या खराब मनेगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन हकीकत यह है कि इस समय पाकिस्तान क्रिकेट टीम जो है सबसे ज्यादा संतुलित यानी कि बैलेंस टीम नजर आती है और ऐसे में बाबर आजम से पाकिस्तानी फैंस की अब यही गुजारिश है कि ये जो वर्ल्ड कप प्रोमो में आपका चेहरा नहीं लगाया ना, इसका बदला लेना है आईसीसी से, बीसीसीआई से। सारे पाकिस्तानी फैंस की तो अब यही ख्वाहिश हो गई है कि खुन्नस आपको जो है निकालना कब है, तो 15 अक्टूबर को निकालना है। अब क्या होगा नहीं होगा ये आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन मेरे ख्याल से बाबर आजम चूंकि पाकिस्तान का सबसे मुख्य चेहरा बन चुके हैं, वर्ल्ड क्रिकेट में अच्छा खासा उन्होंने प्रदर्शन किया हुआ है, तीनों फॉर्मेट में राज कर रहे हैं, डोमिनेट कर रहे हैं गेंदबाजों को, तो ऐसे में एक बड़ा खिलाड़ी अगर प्रोमो में नहीं होता है तो लाजमी है। अब ये समझ लीजिए ना कि जिस तरीके से इंडिया के लिए विराट कोहली है, ठीक उसी तरीके से बाबर आजम पाकिस्तान के लिए है। अब अगर पाकिस्तान में मान लीजिए चैंपियंस ट्रॉफी हो रहा है और चैंपियंस ट्रॉफी के प्रोमो में विराट कोहली का ही चेहरा ना दिखाए तो हम इंडियन फैंस भड़केंगे ना भाई, भड़केंगे कि नहीं भड़केंगे? जबरदस्त तरीके से भड़केंगे कि भाई तुम्हारी ये हिम्मत कैसे, तुम्हारी क्या औकात विराट कोहली के सामने, यही बात कहेंगे ना। ठीक, इमोशंस की तो बात है, क्रिकेट कहते हैं ना कि अनिश्चितताओं का खेल है। मुझे लगता है कि क्रिकेट जो है ना ये इमोशंस का खेल है और यहां पे इमोशंस का ही बोलबाला रहता है। तो मेरे ख्याल से थोड़ी सी ना इज्जत रखनी चाहिए थी और वो इज्जत जो है आईसीसी ने नहीं रखी। अब आईसीसी के फेसबुक पेज पे जाके सबके सब जो है स्पैम कर रहे हैं। बहरहाल जो होना था वो हो गया है। अब देखते हैं 15 अक्टूबर को क्या होता है। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।